बहुत समय पहले की बात है, एक गांव में गोपी नाम का एक कुम्हार रहता था। वो बहुत गरीब था। उसके परिवार में उसकी पत्नी और एक बेटा था। जैसे ही गर्मी का मौसम शुरू होता, गोपी कुम्हार ढेर सारे मटके बनाकर रख देता। गांव के लोग उसी के यहाँ से मटके लेते थे, लेकिन औने पौने दामों पर ही खरीदते थे।
अरे गोपी भैया, तुमने तो मटके का दाम सौ रुपए बता दिया। भला ऐसा क्या है इस मटके में जो सौ रुपए का दे रहे हो? भैया थोड़ा सा मेरे बारे में भी सोचो। मैं इतनी दूर नदी से मिट्टी लेकर आता हूँ, फिर उन्हें घड़ों में ढालता हूँ, फिर उन्हें सुखाता हूँ और आग जलाने के लिए भूसा भी खरीद कर लाता हूँ। मेरी लागत बहुत ज्यादा हो जाती है। सौ रुपए दाम एकदम बिल्कुल सही है। नहीं भैया नहीं, मैं तो सौ रुपए में मटका नहीं खरीद सकता। हाँ, सौ रुपए के दो मटके देने हैं तो बोलो, वरना ये पकड़ो अपना मटका, मैं चला।
गोपी सोचने लगता है, फिर उसके बाद वो शंभू को आवाज देकर बोलता है।
चलो भैया कोई बात नहीं, ले जाओ तुम मटका।
शंभू दो मटके उठाता है और वहां से चला जाता है। तभी गोपी की पत्नी वहां आती है और गोपी पर चिल्लाने लगती है, ये क्या, तुम तो यहाँ पर मटके बनाते हो और फिर नुकसान में चले जाते हो। ये बात क्यों समझ में नहीं आती है कि मटका लोगों की जरूरत है। गर्मियों में मटके का पानी पीने के लिए लोग मटका खरीदते हैं। तुम अपने दाम कम करोगे तो वो लोग तुम्हारा इसी तरह फायदा उठाएंगे।
मैं क्या करूं, मैं तो परेशान हो गया हूँ। लोगों को लगता है कि मैं मेहनत ही नहीं करता, बस मैं तो चाक पर मिट्टी डालता हूँ और घड़े बनाकर तैयार कर देता हूँ। अगर ऐसा ही चलता रहा तो सच कहता हूँ, ये काम धंधा सब छोड़ दूंगा और चला जाऊंगा यहाँ से।
गोपी अभी परेशान बैठा हुआ बातें कर ही रहा था कि तभी वहां पर एक बुढ़ा आता है।
अरे बेटा, मेरे को एक घड़ा लेना है। कौन सा घड़ा चाहिए बाबा? देख लो यहाँ पर इतने सारे घड़े रखे हैं। बेटा, मुझे घड़ा तो जरूर चाहिए, लेकिन मैं अपनी मिट्टी साथ लेकर आया हूँ। वो क्या है कि मैं किसी और मिट्टी का पानी पी नहीं सकता। बड़े लोगों से मैंने बोला, लेकिन किसी ने भी मेरे लिए एक घड़ा तैयार नहीं किया। अगर तुम मेरे लिए घड़ा तैयार कर सको तो मैं तुम्हें उसकी अच्छी कीमत दूंगा। हाँ हाँ, क्यों नहीं, लाओ बाबा, मेरे को अपनी मिट्टी दो, मैं अभी घड़ा तैयार करता हूँ, पर तीन दिन बाद उसे लेने के लिए आना। तीन दिन बाद मैं उसे पक्का बना दूंगा।
बूढ़ा आदमी गोपी को मिट्टी दे देता है। तीन दिन बाद आने की बात कहकर वो वहां से चला जाता है। गोपी तुरंत उस मिट्टी को गूंथ कर चाक पर लगा देता है। गोल गोल चाक पर घूमते हुए वो घड़े को तैयार करता है।
अरे वाह, बूढ़े बाबा तो इतनी कमाल की मिट्टी लेकर आए हैं। कितना प्यारा घड़ा तैयार हुआ है। इसे देखकर तो लगता है ये कल तक सूख जाएगा और परसों मैं इसे आग में ताप कर पक्का बना दूंगा। इसे आराम से घर के अंदर रख देता हूँ, कहीं ऐसा ना हो कि गलती से मैं किसी ग्राहक को दे दूं।
गोपी उस घड़े को ले जाकर घर के अंदर रख देता है और अपनी पत्नी और बेटे को बोल देता है कि इस घड़े को ना छेड़े, क्योंकि ये बूढ़े बाबा का घड़ा है। तीन दिन बीत जाते हैं। घड़ा भी पक्का होकर तैयार हो जाता है, लेकिन वो बूढ़े बाबा घड़ा लेने के लिए नहीं आते।
सुनती हो, वो बूढ़े बाबा तो अपना घड़ा लेने के लिए आए ही नहीं।
अभी घड़े को देखते रहोगे या बाजार से सामान लाकर भी दोगे? मैंने कहा ना कि घर में चावल भी बिल्कुल नहीं है।
अरे हाँ हाँ याद आया, मैं तो भूल ही गया कि तुमने मुझसे अभी अभी चावल बोला था।
अभी गोपी ने चावल बोला ही था कि घड़ा चावल से भर जाता है। गोपी हैरानी से उस घड़े को देख रहा था। तभी वो अपनी पत्नी को बोला कि देखो, मैंने अभी चावल बोला और ये घड़ा चावल से भर गया। क्यों मजाक करते हो मेरे साथ में? जरूर तुमने चावल लाकर इस घड़े में डाल दिए होंगे। अब मजाक बंद करो, मुझे खाना बनाना है। लाओ ये सारा चावल निकाल कर मुझे दो। गोपी घड़े में से चावल निकालकर अपनी पत्नी को दे देता है, लेकिन वो जानता था कि उसने चावल बोला और घड़ा चावल से भर गया। तभी उसने घड़े से कहा,
बूढ़े बाबा के मटके मुझे पैसे चाहिए।
गोपी के ऐसा बोलते ही वो घड़ा चमकदार रोशनी से भर गया और वो देखता है कि उसमें ढेर सारे पैसे हैं। उसे यकीन नहीं हो रहा था कि ये जादुई घड़ा है। उसने चुपचाप से वो सारे पैसे अपने गमछे में बांधकर अलमारी में रख दिए और उस घड़े को भी अलमारी के ऊपर रख दिया।
हे भगवान, इसका मतलब वो बूढ़े बाबा जो मिट्टी देकर गए थे वो जादुई मिट्टी थी। इसका मतलब कि ये घड़ा भी जादुई घड़ा है। इससे मैं जो भी कुछ मांगूँगा वो मुझे मिल जाएगा, पर मैं इसके बारे में किसी को कुछ नहीं बताऊँगा।
लगता है तुम बहरे हो गए हो। मैं कब से आवाज लगा रही हूँ तुम्हें कि आकर खाना खा लो। तुम कौन सी दुनिया में खोए हुए हो?
तू खाने की बात कर रही है, यहाँ पर मेरा दिमाग घूमा हुआ है। तुम्हें पता है वो बूढ़े बाबा जो मिट्टी मुझे देकर गए थे और जिससे मैंने वो मटका तैयार किया था, वो जादुई मटका है।
लगता है आज तुमने सुबह सुबह ही भाँग खा ली है। कैसी बातें कर रहे हो? जादुई मटका? तभी गोपी अलमारी खोलकर उसे वो गमछा दिखाता है जिसमें उसने ढेर सारे पैसों को बांध कर रखा हुआ था। पैसों को देखते ही गोपी की पत्नी की आँखों में चमक आ जाती है। अरे वाह, ये तो बहुत अच्छा हुआ, अब हम लोग अमीर हो जाएँगे, तुम्हारे पास भी सब कुछ होगा।
मैं भी अभी यही सोच रहा था, क्यों ना हम एक काम करें, हम घड़े से कुछ ऐसा मांगते हैं जिससे हम एक दिन में ही बहुत अमीर हो जाएँ।
तभी गोपी के दरवाजे पर दस्तक होती है। वो देखता है कि गाँव की दो तीन औरतें उसके यहाँ से मटका खरीदने के लिए आई हैं।
हाँ हाँ क्यों नहीं, मेरे पास में छोटे बड़े घड़े हैं और बड़ी छोटी सुराही भी है, बताओ क्या दिखाऊं?
मुझे वो बड़ा घड़ा दिखाओ, मुझे सुराही दिखाओ। घड़ा और सुराही लेने के बाद में जब औरतें दाम पूछती हैं तो गोपी उन्हें दोनों की सौ सौ रुपए दाम बताता है। सौ रुपए? बाप रे बाप, ऐसा क्या है इस घड़े में जो सौ रुपए का दे रहे हो?
गोपी उस औरत के हाथ से घड़ा ले लेता है और गुस्से में बोलता है।
सौ रुपए से एक रुपए कम नहीं लूँगा, घड़ा लेना है तो लो, वरना मत लो।
वो औरतें घड़ा छोड़कर चली जाती हैं।
बड़ी आई सौ रुपए में घड़ा लेने वाली। अरे जाओ जाओ, अब मुझे किसी को घड़ा बेचने की कोई ज़रूरत नहीं है। देख लेना गाँव वालों, अब मैं इस गाँव का सबसे अमीर आदमी बनकर दिखाऊँगा।
तभी गोपी घर के अंदर आता है और अपनी पत्नी के साथ उस जादुई मटके से बोलता है।
बूढ़े बाबा के जादुई मटके, मुझे बहुत सारा सोना चाहिए।
तभी घड़े में से एक चमकदार रोशनी बाहर आती है और पूरा घड़ा सोने से भर जाता है। गोपी और उसकी पत्नी दोनों बहुत खुश हो जाते हैं और वो सारा सोना घड़े में से निकाल लेते हैं। इतना सारा सोना, अब तो हमारा बहुत सुंदर घर होगा। हमारे घर में भी घोड़ा गाड़ी होगी, मेरे पास भी सुंदर सुंदर कपड़े होंगे। वाह, मजा आ गया।
हाँ हाँ हमारे पास अब सब कुछ होगा। अब मैं किसी के आगे हाथ जोड़कर ये नहीं कहूँगा कि आप मुझे इस घड़े का ये दाम दो। अपने गाँव का सबसे अमीर आदमी हूँ। <laughs>
गोपी अपना बड़ा घर बना लेता है। गोपी और उसकी पत्नी महँगे कपड़े और गहने पहनकर गाँव में घूमने निकल जाते हैं और उन दोनों को इतने महँगे कपड़े और गहनों में देखकर गाँव के लोग हक्के बक्के रह जाते हैं।
क्या गोपी भैया, कोई खजाना हाथ लग गया है क्या? तुम्हारा तो ठाट बाट देखते बन रहे हैं। भगवान ने मेरी सुन ली है, इसलिए भगवान ने मुझे वो सब कुछ दिया जो मैं चाहता था। अब मैं कोई मामूली कुम्हार नहीं हूँ। अरे गोपी भैया, कहीं ऐसा ना हो कि वो कहते हैं ना कि अमीरी आने पर कहीं तुम ऐसा ना हो कि अपना काम ही भूल जाओ। <laughs> गोपी कुम्हार अब गोपी कुमार नहीं रहा। दो दो पैसों के लिए तुम जैसे लोगों से लड़ाई करे। अरे भाई, मेरे पास तो अब इतना पैसा है कि मेरी सात पुश्तें बैठकर खाएँगी।
क्यों इन लोगों के मुँह लग रहे हो? ये तो हम लोगों को अमीर देखकर चिढ़े जा रहे हैं। तभी वहाँ पर एक बूढ़ी औरत आ जाती है। गोपी के रंग ढंग बदले हुए देखकर वो औरत उससे कहती है, गोपी, नया नया अमीर हुआ है, इसीलिए लगता है अमीरी तेरे दिमाग पर चढ़ गई है। कहीं ऐसा ना हो कि वो कहावत है ना कि कौवा चला हंस की चाल और अपनी चाल भी भूल गया।
हाँ हाँ बूढ़ी काकी, जो कहना है कह लो, लेकिन मैं जानता हूँ तुम सब गाँव वाले मुझसे जल रहे हो।
गोपी और उसकी पत्नी में बहुत घमंड आ चुका था। अब वो किसी से बातें भी नहीं करते थे। बस जब देखो मटके को कुछ बोलते और उससे वो सब कुछ ले लेते। गोपी ने अब घड़े बनाना बिल्कुल ही बंद कर दिया था। वो बस मजे से लेटा रहता। उसकी पत्नी नौकरों पर हुक्म चलाती। देखते ही देखते एक साल बीत जाता है और फिर वापस गर्मियों का मौसम आ जाता है।
वक्त बदलते देर नहीं लगती। देखो जादुई घड़े की मदद से आज हम लोग कितने अमीर हो गए हैं। आज ऐसी कौन सी चीज़ है जो हम लोगों के पास नहीं है? पिछले साल यही समय था जब मैं दो दो पैसे के लिए लोगों से बोलता था।
ये बात तो तुमने एकदम सच बोली है। इस घड़े की मदद से आज हमारे पास बहुत कुछ है, पर ना जाने क्यों कभी कभी मेरे मन में बड़ा बुरा सा विचार आता है।
तू भी बावली है, भला क्यों बुरे विचार मन में लेकर आती है?
कभी कभी मैं सोचती हूँ, अगर वो बूढ़े बाबा वापस आकर अपना घड़ा मांग ले और हम लोग फिर से गरीब हो जाए तो? गोपी की पत्नी ने अभी ऐसा बोला ही था कि वो घड़ा टूट जाता है और वो वापस गरीब हो जाते हैं। तभी वो बूढ़ा आदमी आता है।
अरे गोपी बेटा, मैंने तुम्हें पिछले साल घड़ा बनाने के लिए दिया था, क्या वो तैयार हो गया?
लेकिन गोपी को कुछ और दिखाई नहीं दे रहा था। वो तो देख रहा था कि उसका घर वापस पुराना हो गया है। वो अभी भी अपने घर के बाहर घड़ों के साथ बैठा हुआ है। हे भगवान, ये क्या हो गया? हम लोग फिर से गरीब हो गए।
मैंने सोचा था कि मैं तुम लोगों की मदद करता हूँ, इसलिए मैंने तुम्हें वो जादुई मिट्टी दी जिसका तुमने वो जादुई घड़ा बनाया, लेकिन तुम लोगों से अपनी अमीरी संभाली नहीं गई। भगवान उसी को देता है जो चीजें संभाल कर रख सके।
गोपी और उसकी पत्नी दोनों सर पकड़कर बैठ जाते हैं। वो बूढ़े बाबा से दोबारा मिट्टी देने के लिए बोलते हैं, लेकिन वो बूढ़ा बाबा हंसता हुआ वहां से चला जाता है और गोपी फिर से घड़े बनाने का काम करने लगता है।